हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी होने पर या महिला गर्भवती हो जाती है तो उनको कहाँ और कितना दर्द होता है। दर्द से आप कैसे जान पाते हैं कि क्या महिला प्रेग्नेंट हो गई है या नहीं है, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानने वाले हैं। गर्भावस्था एक सुनहरा पल होता है महिलाओं के लिए, जिसके लिए वो काफ़ी समय से इंतजार करती है कि मैं कब प्रेग्नेंट हो जाऊं, क्योंकि जो महिलाएं ट्राई कर रही है, जिनको कंसीव नहीं हो रहा, उन लोगों को सबसे ज़्यादा अहमियत होती है इस चीज़ की कि मैं कब प्रेग्नेंट हो जाऊं, मुझे प्रेगनेंसी टेस्ट में दो लाइनें देखने को कब मिलेगी। तो जब भी महिलाओं को प्रेगनेंसी हो जाती है तो हमें कब पता चलता है? पीरियड मिस होने के बाद में पता चलता है कि मुझे इस मंथ प्रेगनेंसी हो गई है, और वो भी कब? जब आपका पीरियड मिस हो जाएगा तो आप तुरंत प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखेंगे तो उससे कंफर्म हो जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो गए। पर प्रेगनेंसी टेस्ट करने से पहले भी आप जान पाते हैं कि क्या मैं प्रेग्नेंट हूँ या नहीं हूँ। जैसे मान लीजिए आपका अभी पीरियड 30 मार्च को आने वाला है, आपको 20 मार्च से सिम्टम्स आ रहे हैं और इस मंथ आप रिलेशन में भी थे, तो आपको पेट के निचले हिस्से में, यानी कि जो पेड़ू होता है, पेल्विक एरिया है, नाभि से नीचे आपको हल्का मीठा मीठा दर्द होने लगेगा। और वो दर्द बहुत तेज नहीं होता है, किसी किसी को थोड़ा क्रैम्पिंग टाइप होता है, ऐसा लग रहा है पेट में कुछ ऐठन हो रही है। किसी किसी को बिल्कुल मीठा मीठा दर्द होगा। आ, कई बार महिलाओं को समझ में नहीं आता है, पर जैसे बैठे हैं हम कुछ सोच रहे तब हमको समझ में आता है कि हाँ मुझे हल्की सी ऐठन हो रही है पेट में। कभी राइट साइड भी हो सकती है, कभी लेफ्ट साइड भी हो सकती है, कभी बीच में भी हो सकता है। इसके बाद में दूसरा दर्द कहाँ होगा? आपके ब्रेस्ट में, ब्रेस्ट के निप्पल में और पूरे ब्रेस्ट में भी टेंडरनेस आपको हो सकती है। क्योंकि प्रेगनेंसी हो जाती है तो पीरियड मिस होने से पहले ही हमारी बॉडी में चेंजेस आना स्टार्ट हो जाता है। तो जब भी आपको प्रेगनेंसी हो जाती है, सीधा सीधा असर हमारे ब्रेस्ट पे आता है। महिलाओं को लगता है कि पहले तो कभी भी मुझे ऐसे सिम्टम्स नहीं आए हैं, पर अभी पीरियड मिस होने से पहले ही मेरे ब्रेस्ट में पेन हो रहा है, निप्पल में दर्द हो रहा है, ब्रेस्ट थोड़े हार्ड हो रहे हैं और मैं उठ रही हूँ, बैठ रही हूँ तब भी मुझे ये प्रॉब्लम हो रही है, तो क्या मुझे प्रेगनेंसी हो गई है? तो आप पीरियड मिस होने के बाद में प्रेगनेंसी टेस्ट करके कंफर्म कर सकते हैं इस चीज़ को कि आप प्रेग्नेंट है या नहीं है। अगर आपको ये सिम्टम्स हर मंथ आते हैं तो ये पीएमएस के सिम्टम्स है, पर आपको फर्स्ट टाइम ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं कि मुझे पहली बार ही ऐसा लग रहा है कि मुझे पेट के निचले हिस्से में दर्द है, कमर में भी दर्द है, थोड़ा सा सिर दर्द भी हो रहा है, सिर भारी है मेरा, सोने का मन हो रहा है, तो ये सारे अर्ली प्रेगनेंसी के सिम्टम्स होते हैं।
बॉडी में हाथ पैरों में दर्द होना, वीकनेस लगना, ये सब प्रेगनेंसी के ही लक्षण होते हैं। जब महिला गर्भवती हो जाती है, कंसीव हो जाता है, तो उसके बाद में तुरंत हमारी बॉडी में हार्मोन में बदलाव होना स्टार्ट हो जाता है और वो हार्मोन का बदलाव हमें इस तरह से देखने को मिलता है कि पेट के निचले हिस्से में दर्द होने लग जाता है, ब्रेस्ट में दर्द होता है, सिर भारी होता है, हाथ पैरों में दर्द, चिड़चिड़ापन, किसी को नींद ज़्यादा आना, किसी को नींद कम आना, भूख नहीं लगना, ऐसे बहुत सारे लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। अगर मान लो आपको पेट के निचले हिस्से में थोड़ा सा तेज दर्द हो तो ऐसे में आपको अगर प्रेगनेंसी कंटिन्यू करना है तो आपको कोई भी पेन किलर यूज़ नहीं करना है, क्योंकि पेन किलर अगर आप लेते हैं तो इससे आपका जो इम्प्लांटेशन हुआ है, दर्द हमें कब होता है? जब हमारा एम्ब्रियो यूट्रस में आके इम्प्लांट होता है, यानी कि ये हमारी यूट्रस है, इसमें हमारा बच्चा आके चिपक गया, छोटा सा नन्हा सा बच्चा यहाँ आके चिपक गया, वो जगह बनाता है, तो उसके बाद में आपको इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग भी हो सकती है, फिर वो चिपकेगा, ग्रोथ करेगा यहाँ पे, तो आपको दर्द तो होगा। जैसे हम अगर ऐसे भी कर रहे हैं तो हमें समझ में आ रहा है कि कोई हमें छू रहा है, तो अगर बच्चा आके हमारा एम्ब्रियो आए आके यूट्रस में इम्प्लांट होगा तो हमें समझ में आएगा, बराबर समझ में आता है कि हाँ कुछ तो चुभन सी हो रही है या मीठा मीठा दर्द हो रहा है या ऐसा लग रहा है कि कोई सुई चुभा रहा है हमको। तो ऐसा बहुत कम महिलाओं को महसूस होता है, पर अधिकतर महिलाओं को जरूर महसूस होता है। और ऐसे में आपको पेन किलर बिल्कुल भी नहीं लेना है। पेन किलर क्या करती है, जो आपका इम्प्लांटेशन होता है उसको वो डिस्ट्रॉय कर देती है, उसको हटा देती है। पेन किलर लेने से हमारा दर्द तो ठीक हो जाता है, पर उसके साइड इफेक्ट से हमारे यूट्रस का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिससे कि आपका जो प्रेगनेंसी ठहर गई थी वो प्रेगनेंसी रिमूव हो सकती है। तो आप दो चार दिन उस दर्द को सहन करें और अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही तो आप डॉक्टर से मिलके आप कंसल्ट कर लीजिए डॉक्टर से कि डॉक्टर मुझे ऐसी समस्या हो रही है, क्या मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ क्या। डॉक्टर आपका पीरियड मिस होने से पहले ही सीरम बीटा एचसीजी टेस्ट करवा के देख लेंगे। मान लो अगर इम्प्लांटेशन हो गया है तो सीरम बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल बढ़ा हुआ आता है, लेवल इंक्रीज हो जाता है, तो उससे हम आसानी से पता कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो गए हैं। अगर मान लो आपका बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल बढ़ा हुआ आता है तो डॉक्टर कंफर्म कर देंगे कि आप प्रेग्नेंट हो गई है, अभी आपको रिस्क करने की ज़रूरत है, टेंशन नहीं लेना है, और डॉक्टर जो भी मेडिसिन आपको रिकमेंड करे वो मेडिसिन आपको कंटिन्यू लेना है। तो आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं सब चीज़ें आपको क्लियर कर पाई हूँ कि प्रेग्नेंट होने पर आपको कहाँ कैसा दर्द होता है। धन्यवाद।